गर्मियाँ आने लगी है, अब इच्छा होती कुछ ठंडा ठंडा नमकीन चटपटा खाया जाए। डाइट या वेट लॉस कर रहे हैं, उनके लिए एकदम परफेक्ट रेसिपी लेकर आई हूँ मैं। Pani wale pakode. पकोड़े सुन के आप सोचोगे हेल्दी कैसे हुए? तो ये नॉन फ्राइड हैं, बहुत ही हेल्दी हैं, आप बना के ज़रूर देखिए। मैं हूँ माधुरी, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए। चलिए बनाते हैं। यहाँ मैंने वन एंड हाफ़ कप आटा लिया है, जो रेगुलर हमारे घर पे आटा रहता है वो ले लीजिएगा। एक छोटा चम्मच हल्दी, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब यहाँ मैं एक छोटा चम्मच अजवाइन ले रही हूँ, उसको हथेली से इस तरीके से मसल के डालेंगे। अब इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। अब यहाँ जो पानी है मैं थोड़ा थोड़ा करके डालूँगी और इसको मिक्स करती जाऊँगी। इसको जितना अच्छा फेंटेंगे उतना अच्छा स्पंज बनेगा। तो इसको पाँच से सात मिनट तक आपको फेंटना है। धीरे धीरे करके आप पानी डालेगा, एक साथ मत डालेगा। जितना फेंटेंगे उतना भी ठीक होता जाएगा। अभी बीच में आपको फिर लगेगा, फिर आप दो चम्मच जितना ही पानी डालेगा ज़्यादा। इस तरीके से फेंटेंगे तो ये अच्छा सा फूल जाएगा और जब आप पकौड़ी बनाएंगे ना तो जाली जैसी बनेगी, अच्छी फुली फुली। ये देखिए इस तरीके से लूज़ होने लगा है। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च, हरा धनिया बारीक कटा हुआ, सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसे कवर करके फाइव मिनट सेट होने के लिए रख देंगे। झटपट चटपटा पानी बना लेते हैं। इसके लिए मैंने थोड़ी सा हरा धनिया, पुदीना, हरी मिर्च, अदरक लिया है। अब इसमें दो बड़े चम्मच नींबू का रस भी लिया है। यहाँ डालेंगे काला नमक जो आता है या सेंधा नमक, एक छोटा चम्मच, और नॉर्मल नमक भी डाल सकते हैं स्वाद अनुसार। उस पर थोड़ा सा नींबू का रस और थोड़ा सा पानी डालना है, दो बड़े चम्मच जितना पानी डालना है। अब इसे पीस लेंगे। इस तरीके से पेस्ट बन गया है। अब इसे एक बड़े बाउल में आप चटनी को ट्रांसफ़र कर दीजिए, उसमें आइस क्यूब्स डाल दीजिए। इसमें ऐड करेंगे हम ऊपर से और मसाले। तो यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ एक छोटा चम्मच काला नमक, पिंच हींग डाल रही हूँ, ऑप्शनल है। हींग से अच्छा फ्लेवर भी आता है और डाइजेस्ट भी करता है। एक छोटा चम्मच चाट मसाला, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और नमक स्वाद अनुसार। लाल मिर्च पाउडर भी ऑप्शनल है, अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी नहीं खाना है तो आप उस हिसाब से डाल सकते हैं। अब यहाँ मैं दो बड़े चम्मच खट्टी मीठी चटनी जो होती है अपने घर में जनरली होती है वो डाल रही हूँ। अगर नहीं है तो इमली और थोड़ी सी शक्कर डाल लीजिएगा आप, और नींबू का रस डालना है इसमें। अब यहाँ पे मैं ऐड करूँगी दो बड़े गिलास पानी ऐड कर रही हूँ। इसको मिक्स करते जाएंगे सब मसालों को। आपके हिसाब से इसमें पानी कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। अब मैं यहाँ पे मिंट लीव्स डाल रही हूँ, इससे अच्छे दिखेंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स करके इसे आप फ्रिज में रख देते हैं अच्छे से ठंडा होने के लिए। अब बनाते पकौड़ी बिना तली हुई। तो यहाँ पे मैंने उसके लिए लिया है अप्पम का मोल्ड। ऑयल डाल रही हूँ, बहुत कम ऑयल डलता है, एक बार ऑयल में आप दो बार बना सकते हैं। बस इस तरीके से सारे डाल दीजिए जैसे हम अप्पे डालते हैं, और बहुत जल्दी हो जाते हैं। और मध्य आंच पे इसको एक से दो मिनट आप बस पकाएं कवर करके। अब ये देखिए रेडी हो जाते हैं, इसको टर्न कर लेंगे। इस तरीके से ये गोल्डन हो जाते हैं। और वही तेल है देखिए अभी तक है, बिल्कुल भी पिया नहीं है। अब इसी ऑयल में जो बचा है इसी में आप वापस सेकेंड आप राउंड डाल सकते हैं। ये लीजिए रेडी हो गए हैं बिना तले हुए पकौड़ी।
अच्छे स्पंजी बने, अंदर से कच्चे भी नहीं है, है ना बढ़िया। अब एक बाउल में गुनगुना पानी लेंगे, उसमें एक छोटा चम्मच नमक डाल देंगे, इसमें डाल देंगे पकौड़े। अब इसको पाँच मिनट तक कवर करके रख देंगे ताकि ये गल जाए। जैसे हम दही बड़े बनाते हैं उसी तरीके से करना है। ये थोड़े सॉफ्ट हो जाएंगे। यहाँ मैं आपको फ्राई करके भी बता देती हूँ, आप इन्हीं को फ्राई भी कर सकते हैं। बस इस तरीके से जैसे हम बाकी पकौड़े बनाते हैं उसी तरीके से इसे फ्राई करना है। लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको तलना है, हाई फ्लेम पे नहीं तलना है ताकि ये अंदर से कच्चे ना रहें। लीजिए ये भी रेडी हो गए हैं। इन्हें भी, भी मैं दिखा देती हूँ। इस तरीके से देखिए, ये भी इसमें भी स्पंज बना है। जितना फेंटेंगे ना उतना अच्छा स्पंज बनेगा और बहुत अच्छे लगेंगे। अब ये पाँच मिनट हो गए हैं। अब इसमें से हल्का हल्का पानी निकालेंगे। इस तरीके से मैं हाथ से दबा रही हूँ, दोनों हाथ से। बस इस तरीके से पानी निकालेंगे, जैसे दही बड़े पे हम करते हैं उसी तरीके से करना है सेम। तो जो एक्सेस ऑयल है वो भी पानी में निकल गया, तो हो गया हेल्दी। अब इनको डाल देंगे हम, जो मैंने चटपटा पानी बनाया था उसमें डाल देंगे। इसी तरह से ये तले वाले भी करेंगे सेम वे में। बस इस तरीके से सबको डाल देंगे। अब इसके ऊपर आप चाहें तो प्याज डाल सकते हैं, ऑप्शनल है। इस तरीके से रिंग डाल के आप इसको सर्व कर सकते हैं। कई लोग प्याज नहीं खाते तो बिना प्याज का भी दे सकते हैं और बारीक प्याज काट के भी। मुझे पता नहीं आपको इसको देखते हुए मुंह में पानी आ रहा है कि नहीं, पर मुझे बनाते वक्त तो बहुत मुंह में पानी आ रहा था और मुझसे रुका नहीं जा रहा। मैं तो खा रही हूँ। यम्मी रियली। एक बार तो आप ज़रूर बना के देखिएगा, ट्राई कीजिएगा। और आप किस सिटी से देख रहे हैं ये ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा और लाइक शेयर करना ना भूलें।